Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So dear student, ये हमारे पास एक आर एस अग्रवाल का क्वेश्चन है, इसे बच्चों ने डाउट करा है, तो इसका सोल्यूशन लेकर के चलिए हम आपके सामने हैं। क्वेश्चन कह रहा है in the adjoining figure A B C D is a parallelogram. तो सबसे पहले यहाँ पे आपके सामने एक पैरेललोग्राम गिवन है। ओके, आप इसे अपनी कॉपी में भी खुद से बना सकते हैं। Parallelogram in which angle A equals to 60 degree. Okay, तो यहाँ पर जो एंगल ए है, this complete angle is called angle A. ये आपके पास जो है एंगल ए, इसे कंप्लीटली कितना कहा गया है यहाँ पे 60 डिग्री कहा गया है। Okay, so we have given, यहाँ पे हमको शुरुआत कैसी करनी पड़ेगी इस क्वेश्चन की, क्वेश्चन की शुरुआत हमें इस तरीके से करनी पड़ेगी। वी हैव गिवन हाँ, पैरेललोग्राम को आप लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, in short we have a given parallelogram A B C D. अब आप प्रॉपर्टी तो जानते हैं पैरेललोग्राम की कि पैरेललोग्राम में that is A B is equal to opposite side C D and B C is equal to opposite side A D. ये पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी जानते ही हैं। एंड साथ ही साथ ए बी इक्वल भी पैरेलल भी होता है सी डी के, and B C is also parallel to A D. ये प्रॉपर्टी आप जानते हैं। यहाँ पे क्या क्या गिवन है, गिवन है बेटा आपके पास में एंगल ए इक्वल्स टू कितने डिग्री दे रखा है आपको, 60 डिग्री। तो पहली चीज आपको यहाँ पे एंगल ए जो है that is given how much, 60 degree. बहुत अच्छी बात है, एंगल ए 60 दे दिया है। एंड you know बच्चों की एंगल ए 60 डिग्री है, ओके, तो आपके पास में एंगल सी कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा, बिकॉज पैरेललोग्राम के जो अपोजिट एंगल होते हैं वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो if angle A equals to 60 degree, clear, so by property of parallelogram angle C भी कितना हो जाएगा, 60 डिग्री हो जाएगा। तो आई कैन राइट यहाँ angle A equals to 60 degree, that's why angle C is also 60 degree. बहुत बढ़िया है। चलिए आगे क्या कह रहा है, if the bisector of angle A and angle B. देखिए यहाँ पर कहीं ना कहीं एंगल बी की बात करी गई है। ओके, एंगल बी की बात करी गई है। थोड़ी सी जगह मैं यहाँ पे खाली छोड़ देता हूँ, तो क्योंकि मेरे को पहले क्वेश्चन में पूरी चीज़ें लिखनी पड़ती हैं जो मुझे गिवन है, देन उसके बाद हमें जो प्रूफ करना पड़ता है वो सारी बातें हमको लिखनी पड़ती हैं। ओके, यहाँ से मैं इसको इरेज करके मैं थोड़ी सी जगह छोड़ करके, बिकॉज मुझे गिवन प्रूफ वगैरह लिखना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं लिखना शुरू करता हूँ। ओके, यहाँ पे मैं स्टार्ट करता हूँ प्रूफ, मतलब मैं इसको प्रूफ करने जा रहा हूँ। तो since angle A equals to 60 degree, this implies that angle C equals to also 60 degree. Logic आप लिख दीजिए, क्यों? क्योंकि इन पैरेललोग्राम जो अपोजिट एंगल होते हैं।
angles are equal, okay, in parallelogram. तो पैरेललोग्राम में बेटा अपोजिट एंगल जो होते हैं वो इक्वल होते हैं, इसलिए आपने यहाँ पे, अम, angle A equal to 60 degree है और आपने एंगल सी इक्वल टू भी क्या कर दिया, 60 डिग्री है। नेक्स्ट है आगे क्या कर सकते हो आप, देखो आप एंगल बी के बारे में भी आप निकाल सकते हो, यहाँ पे एंगल बी भी आपका क्लियरली निकल सकता है। कैसे निकल सकता है, आप लॉजिक देखिए। ये आपके पास में एक दो पैरेलल लाइन है, ओके, और ये एक ट्रांसवर्सल की तरह ट्रीट कर रहा है। कौन सी साइड अपनी, ए बी। ए बी जो है वो एक ट्रांसवर्सल की तरह इसको ट्रीट कर रहा है और यहाँ पर एंगल कितने डिग्री है, 60 डिग्री है। तो अगर ये अननोन एंगल है, सो यू कंसिडर इट, तो आपको पता है कि पैरेलल लाइन की सेम साइड के इंटीरियर एंगल का सम कितना होता है, 180 डिग्री। ओके, सो 60 प्लस ये कंप्लीट एंगल बी है, एक्चुअली मैंने इसको दूर नहीं बनाना चाहिए। ओके, तो 60 plus complete this is angle B. यहाँ पे क्या बनेगा आपके पास में, ये एंगल बी है। ओके, ये कंप्लीट, ये देखिए यहाँ पे बैठा हुआ है एंगल बी, यस। तो 60 plus angle B equals to how much, 180. So angle B equals to 180 minus 60, that is equals to 120. ये आ गया आपको, यही चीज आपको यहाँ पे आकर के लिखनी है। ओके, ठीक है ना। तो क्या लिखना पड़ेगा, since A D is parallel to B C, क्योंकि हर चीज के लॉजिक देने पड़ते हैं, उसके मार्क्स मिलते हैं, हर चीज का प्रूफ देना पड़ता है। Since A D is parallel to B C, A D parallel to B C है, ओके, तो, अ, को interior angle of the same side का सम कितना होता है, 180 degree. So angle A plus angle B equals to होगा हमारे पास कितना, 180 degree. So angle A is 60 plus angle B equals to 180। So angle B equals to हो जाएगा हमारे पास 180 minus 60, that is equals to 120 degree. तो हमारे पास, अ, कितना आ चुका है, हमारे पास एंगल बी हमारे पास आ चुका है, this is equals to 120। Okay, so ये जो एंगल है हमारे पास ये ग्रीन कलर का जिसको मैंने शो किया है, okay, this angle is how much, 120। तो ये 120 हमारे पास आ चुका है। तो ऑब्वियसली एंगल डी भी कितना होगा, ये 120 होगा। ओके, ये भी कितना होगा, 120। So angle C equals B equals to 120 degree. So angle B equals to angle D equals to 120 degree. क्यों? क्योंकि अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम क्या होते हैं, इक्वल होते हैं ना। Opposite angles of parallelogram are equal. तो बेटा ये भी हमारे पास इक्वल आ चुका है, बहुत अच्छी बात है। ओके, अब आते हैं वापस क्वेश्चन में। अब आगे पढ़ते हैं क्वेश्चन में। देखिए अभी तक हमको गिवन गिवन ही चल रहा है, एंगल इक्वल टू 60 डिग्री, और हम सारी चीजें निकाल रहे हैं। आगे पढ़ता हूँ क्वेश्चन क्या कह रहा है, if the bisectors of angle A and angle B meet DC at P. अब आ जाओ भाई साहब बाइसेक्टर पे, क्योंकि बाइसेक्टर की बात की जा रही है। एंगल ए भी हमको मिल चुका है, एंगल बी भी हमको मिल चुका है। देखिए ये ए पी जो है बाइसेक्टर है, ओके, एंगल ए का, एंगल ए का बाइसेक्टर है, मतलब एंगल ए को ये हाफ हाफ पार्ट में ब्रेक करेगा, एंगल ए को हाफ पार्ट में ब्रेक करेगा। तो ये वाला एंगल भी कितना हो जाएगा ए बाई टू, जो ऊपर आपके पास में एंगल बन रहा है ये भी कितना हो जाएगा ए बाई टू, और ये भी हो जाएगा कितना ए बाई टू। ओके, तो since A equal to sixty degree, तो यहाँ पे तो पहली चीज़ हमको गिवन लिखनी पड़ेगी कि and angle A equal to sixty degree, और साथ ही साथ हमको क्या दिया गया है, A P is bisector of angle A. Okay, A P is bisector of angle A. तो एक काम करते हैं हम, हम इन एंगल्स के नाम वन टू थ्री फोर करके कुछ ले लेते हैं। उससे क्या होता है ना, आपको आराम रहता है, नहीं तो आप बार-बार लिखोगे तो आपको दिक्कत बनेगी। तो हम क्या करते हैं, हमारे पास ये एंगल्स आ चुके हैं, हम इनके नाम लिख लेते हैं, है ना। ये इसका नाम मैं लिख लेता हूँ वन और इसका नाम लिख लेता हूँ two. A P is the bisector of angle A. Okay, तो सिंस यहाँ पे क्या चलेगा हमारे पास में, हम लिखेंगे since angle A equal to sixty degree, so angle A का हाफ जो बनेगा बेटा that is equals to sixty by two equals to कितना बन जाएगा thirty degree, and thirty degree जो होगा वो एंगल वन भी होगा और एंगल टू भी होगा, because दोनों क्या हैं इक्वल हैं। So angle one equal to angle two equal to कितने डिग्री, थर्टी डिग्री। बहुत अच्छे। अब एंगल बी का भी बाइसेक्टर दे रखा है, क्या दे रखा है एंगल बी का बाइसेक्टर। तो अच्छी ये चीज आपको समझ में आ चुकी है कि हमारा ये जो एंगल है कितना आ चुका है थर्टी डिग्री, और ये भी आ चुका है थर्टी डिग्री। ओके, मतलब इसको भी हमने थर्टी डिग्री ले लिया है और इसको भी हमने थर्टी डिग्री ले लिया है। इनके नाम हमने वन और टू माने थे। सिमिलरली बी का बाइसेक्टर क्या है, बीपी है। BP is the bisector of, BP is the bisector of B. Okay, and comma BP is the bisector of angle B. तो एंगल बी, एंगल बी का बाइसेक्टर कौन है, बीपी है। तो जब भैया बीपी आपके पास में बाइसेक्टर है, जब आपके पास में बीपी बाइसेक्टर है तो एंगल बी आपने कितना निकाला है 120 डिग्री, अभी अभी निकाला आपने। तो again since angle B equals to 120 degree, आपके पास एंगल बी कितना है 120 डिग्री, तो angle B by two that is equals to 120 divided by two that is equals to कितने degree, 60 degree. And 60 degree के दो हिस्से हैं, मैं इनको 3 एंड 4 ले लेता हूँ एंगल को। Okay, so this is angle number 3 and this is angle number 4। कोई भी ले लो, 1 2 था ये, और इसको आपने क्या ले लिया, नीचे वाले को 3 ले लिया, ऊपर वाले को 4 ले लिया, और दोनों आपस में क्या है, इक्वल है। ये 30 30 थे और ये कितने बन गए, ये 120 120 बन गया, नीचे वाला भी 120 बन गया एंड ऊपर वाला भी 120। So you can write here this is 120 and this is 120। अभी हमारा क्वेश्चन ही चल रहा है, देखो अभी हम क्वेश्चन के अंदर प्रूफ करने पे नहीं गए, अभी हम क्वेश्चन को सजा रहे हैं। ओके, पहला सवाल ये आया भाई, अब आया हमारे पास पहला सवाल, ये प्रूफ करना है, prove that angle A P B equals to 90 degree. Okay, so अब यहाँ से हमारा शुरू होगा टू प्रूव, जो कि एग्जाम में हमको लिखना पड़ता है ना, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू प्रूव। क्या लिखना है, पहला प्रूव हमें लेकर के आना है angle A P B equals to 90 degree, angle A P B, angle A P B equals to 90 degree. अब आप देखो गाइस कितना सिंपल आपका क्वेश्चन जनरेट हो चुका है यहाँ पे। अब आप ट्रायंगल ए पी बी ले लो, पहला प्रूफ हम करने जा रहे हैं, तो हम लिखेंगे in triangle A P B. Okay, in triangle A P B आपके पास में जो ट्रायंगल ए पी बी है यहाँ पे तीन एंगल बन रहे हैं। ये देखिए एक एंगल आपका 1 बन रहा है जिसको हमने 1 लिया था, और ये तो कंप्लीट एंगल अपना पी ही है, ए पी बी है, और एक एंगल अपने पास क्या बन रहा है, एंगल 3। आप इनके नाम लिख सकते हैं, एक बनेगा पी ए बी, एक बनेगा एंगल ए पी बी, दूसरा पी बी ए। तो मैं पूरा नाम लिख देता हूं इस बार आपके लिए, angle P A B. So in triangle A P B कौन सी property, by angle sum property, ठीक है ना। क्या बनेगा, पहला बनेगा अपने पास में, पी तो ऊपर है, पहला बनेगा angle P A B plus angle A P B plus angle A B P equals to how much, 180 degree. अब ये आपके पास कितना गिवन है, पहला वाला एंगल है P A B, okay, this is 30 degree because ये एंगल 1 था, ये जो पी ए बी था बेटा ये एंगल 1 था ना, तो ये 30 डिग्री बन गया। दूसरा आपके पास में क्या फाइंड करना है, ये तो आपको फाइंड ही करना है, so you can write angle A P B, और ये आपके पास में A B P A angle 3 and angle 4 जो इक्वल हुए थे आपके, this is equals to 60 degree. So आप यहाँ पे रख दीजिए 60 degree equals to how much it is, 180 degree. Now 60 plus 30 equals to 90, so A P B plus 90 equals to 180 degree. So angle A P B equals to how much, 180 minus 90, and 180 minus 90 कितना बच जाएगा बेटा, 90 डिग्री बन जाएगा। So A P B equals to 90। Wow, तो पहला आंसर हमारे पास आ चुका है। आंसर आते ही इस तरीके से लिख दिया करिए, एग्जाम में जो कॉपी चेक कर रहे हैं एग्जामिनर, उनको पता चल जाए कि आपका आंसर आ चुका है। मोर क्लियरली आप ब्लॉक भी लगा सकते हैं, तो उन्हें बड़ी प्रसन्नता होगी।
चलिए पहली चीज हमारी आ चुकी है फर्स्ट। अब सेकंड हमें क्या प्रूफ करना है? सेकंड हमें प्रूफ करना है A D equals to D P. A D D P पहुंचिए। ए डी डी पी देखिए किस ट्रायंगल में है A D D P. Okay, मैं हाईलाइटर से आपको दिखाता हूं कि ए डी कहाँ है, डी पी कहाँ है। ये देखिए यहाँ आपके पास में ये ए डी बैठा हुआ है, ये this is A D, okay, और ये डी पी बैठा हुआ है आपके पास में, ये ए डी बैठा था, ओके, और ये डी पी बैठा था। मतलब आपको जो ट्रायंगल लेना है बेटा वो कौन सा ट्रायंगल लेना है आपको? आपको ये ट्रायंगल लेना है आपका ट्रायंगल ए डी पी, ओके। और इसमें जाहिर सी बात है कि हमको दोनों को इक्वल दिखाना है, मतलब आइसोसेलेस ट्रायंगल बनेगा, उसके लिए हमें ये angle A P D find करना पड़ेगा, ए पी डी फाइंड करना पड़ेगा, ओके। तो मैं angle A P D find करके आपको बता देता हूँ, बहुत ईजी है यहाँ पे तो angle A P D find करना। देखिए ये वाला पार्ट अपने पास 30 डिग्री आ चुका है, दिस इज एंगल 1। ये वाला पार्ट आपको पता है this is equals to 120 degree, पूरा ग्रीन कलर का जो इसे करना पड़ेगा मुझे, ये 120 डिग्री है, बस आपको ये फाइंड करना है, ओके। तो एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दीजिए किस ट्रायंगल में, एंगल ए पी डी में, okay. Angle A P D में आप जो है क्या लगा दीजिए, एंगल सम प्रॉपर्टी, तो हम लगाते हैं, ओके। क्या लिखेंगे हम, इन ट्रायंगल ए पी डी, है ना, यहाँ पे लिख लिया जाए, जगह ठीक ठाक है यहाँ पे। चलिए तो हम लिखेंगे in triangle A P D by angle sum property. तो हमारे पास तीन एंगल है यहाँ पे, जो सबसे नीचे हमारा कॉर्नर है बेटा, ये वाला जो एंगल बन रहा है जिसको हमने एंगल 1 लिया है, ऊपर वाला एंगल डी है और तीसरा वाला एंगल पी है, ओके। तो angle 1, angle 1 plus angle D plus angle A P D, यही हमको फाइंड करना है, equals to how much, 180 degree, equals to कितना हो जाएगा हमारे पास 180 डिग्री। क्लियर है, इसको लिख देता हूँ, plus angle A P D equals to 180 degree. अब एंगल 1 की वैल्यू आपको 30 दी हुई है क्योंकि 60 60 हाफ हो गया था। Angle 1 equals to how much, it is equals to 30 degree. Angle D तो अपोजिट एंगल था तो 120 डिग्री था बिकॉज नीचे 120 था, plus angle A P D equals to 180 degree. Now 30 plus 120 equals to 150 degree plus angle A P D equals to 180 degree. Now angle A P D equals to 180 minus 150 कितना बन गया बच्चों, ये ये बन गया हमारे पास में 30 degree. So angle A P D equals to 30 degree. ये आने के बाद हमको एक और चीज पता चल रही है कि ये दोनों एंगल इक्वल है, मतलब ये 30 था और हमारे पास ये जो एंगल है ये भी कितना बन चुका है, 30 डिग्री बन चुका है, ठीक है ना। ये एंगल जो हमारा है जिसे मैं पिंक कलर से शो कर रहा हूं, ये एंगल भी हमारे पास कितने डिग्री बन चुका है बेटा, 30 डिग्री। तो आप देख रहे हैं दो एंगल हमारे पास 30 बन चुके हैं, एक नीचे और एक ऊपर, ठीक ना।
एक नीचे और एक ऊपर हमारे पास एंगल 30 डिग्री। तो आप जानते हैं कि किसी ट्रायंगल के दो एंगल अगर इक्वल होते हैं तो उसकी अपोजिट साइड्स क्या होती हैं, इक्वल। तो इसकी अपोजिट साइड ए डी है और इसकी अपोजिट साइड, नीचे वाले एंगल की अपोजिट साइड क्या है, डी पी। तो since angle, angle D A P equals to angle D P A लिखना पड़ेगा, since angle, since angle A, कौन कौन सा एंगल है, A, A P D equal to D P, D, A P D equal to D A P. Since angle A P D, since angle A P D equals to angle D A P, और दोनों कितने डिग्री आ रहे हैं, 30 डिग्री आ रहे हैं। तो हमारी अपोजिट साइड्स जो होंगी इनकी क्या होंगी, इक्वल होंगी। सो, हमारा क्या रिजल्ट बन गया, ए डी इक्वल्स टू, है ना, ए डी इक्वल्स टू एक, अ, ए डी बन जाएगी और एक बन जाएगी हमारी कौन सी, D P, A D equals to D P. ठीक ना, बड़ा क्वेश्चन है, आप कॉपी में साथ में करते जाएँगे। तो A D equals to D P, तो ये साइड हमारी इसके क्या हो गई, इक्वल हो गई। तो ए डी और डी पी हमारी क्या हो चुकी हैं, इक्वल हो चुकी हैं। हमारा काम हो चुका है। हम यहाँ पे जितना हमने बनाया है इसको हम मिटा देते हैं क्योंकि बहुत गंदा लगने लगता है। ये दीजिए कि देखिए हमने इसको सब कुछ साफ कर दिया। अब चलिए हमारा सेकंड वाला भी प्रूफ हमारे पास हो चुका है, जो हम प्रूफ करना चाह रहे थे ये भी हो गया है। अगला क्या शो करना है, P B equal to P C equal to B C. ओ हो हो हो, पी बी, पी सी और बी सी तीनों इक्वल हैं भाई साहब। तो पी बी कहाँ बैठा है, ये पी बी ये बैठा है, ये पी बी बैठा हुआ है। P B equal to P C ये बैठा हुआ है, and this is equals to how much, this is equals to B C. ये मतलब ये तीसरी चीज। तो ये कब शो हो सकता है कि तीनों इक्वल हो, जब ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाएगा। अगर ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बन जाएगा तो हम ये इसको सब कुछ को क्या कर सकते हैं, इक्वल कर सकते हैं। हाँ ये बात तो है। तो चलिए, क्या ये इक्विलेटरल ट्रायंगल बनने की, उम, गुंजाइश में है कि नहीं है? देखिए यहाँ पर ये टोटल एंगल 120 आया था, टोटल आधे आधे 120 नहीं है, शायद मैंने मिस्टेक से लिख दिया है। तो ये टोटल एंगल बेटा यहाँ पे 120 आया था, मैंने निकाला था आपका कि angle B equals to 120 degree निकला था। कहाँ निकला हुआ है, ये देखिए एंगल बी हमारा 120 निकला हुआ है और एंगल बी से ये बाइसेक्टर जा रहा है, तो क्या करेगा, इसको 60 60 में ब्रेक कर दिया था। सो ये भी 60 हो गया और ये भी क्या हो गया, 60। ओके, अब ये, ये अपने पास में कितना था, एंगल ए जो टोटल आपके पास बना था वो कितना बना था, याद है आपको, एंगल ए बना था आपका 60 डिग्री। तो बाई प्रॉपर्टी आपका एंगल सी भी कितना होगा बेटा, 60 डिग्री। अब आप triangle B, B P C या बी सी पी में आप क्या लगा दीजिए, आप एंगल सम प्रॉपर्टी लगा दीजिए। बी सी पी में आप क्या लगा दीजिए, angle sum property. So by एंगल सम प्रॉपर्टी हम लगा रहे हैं in triangle B C P, है ना, बाई एंगल सम प्रॉपर्टी। आपके पास तो एक है एंगल, एंगल आपके पास है पी बी सी, एक है आपके पास एंगल पी सी बी, और एक आपको एंगल जो फाइंड करना है जिसका नाम है B P C, B P C equals to one eighty degree. तो क्लियर है बेटा, पहला वाला भी आपके पास जो ये नीचे बट रहा है 120, 120 में ये भी 60 है, 120 जो हाफ हो गया 60 है। ऊपर जो एंगल सी बन रहा है बेटा वो भी 60 है, और बी पी सी आपको फाइंड करना है, तो ये भी अपने पास कितना आ जाएगा बेटा 180 eighty minus one twenty, angle B P C equal to one eighty minus का 120, तो बेटा ये भी कितना आ जाएगा आपके पास बच्चों 60 डिग्री आ जाएगा। तो हमारे पास एंगल बी पी सी भी कितना आ चुका है, 60 डिग्री आ चुका है। ये देखिए ये जो ऊपर एंगल हमारा बैठा हुआ है, इसको मैं है ना ये वाले एंगल को दिखा रहा हूँ, ये देखिए वाला, तो ये कितना आ चुका है हमारे पास 60 डिग्री आ चुका है। चलिए बहुत बढ़िया, तो हमारे पास ये एंगल तीनों 60 degree, that's why BPC is a कैसा ट्रायंगल बन गया अपने पास, इक्विलेटरल ट्रायंगल। और इक्विलेटरल ट्रायंगल की तीनों साइड्स क्या होती हैं, इक्वल होती है, तो this equal to this equal to this. Okay, so BPC is a equilateral triangle. So we have, so we can write what we can write, so triangle BPC is an equilateral triangle. ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, so BP is equals to PC is equals to BC. Okay, ये लिख सकते हैं, यही आपको प्रूव करना था। तो यहाँ पर आप इसको राइट मार्क करके हैंड्स प्रूव्ड कर दें, सामने वाले को पता चल जाए आंसर। अच्छा, ऊपर भी मुझे यहाँ पे हैंड्स प्रूव्ड लिखना था, एक बात मैं भूल गया था। यहाँ पे भी हैंड्स प्रूव्ड और यहाँ पे हैंड्स प्रूव्ड ही चलेगा, क्योंकि हम कोई क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर रहे हैं, हम प्रूव कर रहे हैं, यहाँ पे प्रूविंग का क्वेश्चन है। ओके, और देखिए तो तीन चीज़ों में हम आ चुके हैं, यहाँ तक हम पहुँच गए। ओके, अब क्या है, D C equal to two A D, तो डी सी को पकड़िए भाई साहब, डी सी इक्वल्स टू आपको निकालना है कितना, ए डी का twice, D C equal to A D का ट्वाइस। चलिए अब किसका काम करना है भाई साहब आपको, अब जो है अब आ, कुछ D C equals to two A D, और कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत ईजी है, आराम से दिखाई भी दे रहा आप लोग को। देखिए एक बात आप यहाँ पे ये देखिए कि D C equals to twice of A D आपसे बोला जा रहा है, D C equals to twice of A D. तो बहुत सारा हमारा डायग्राम यहाँ पे कचड़ा हो चुका है, इसको मैं पहले साफ कर दूं तब तो कुछ दिखना शुरू हो। ये देखिए अब हमने वापस इसको क्लीन, नीट एंड क्लीन कर लिया है। आपको किसको किसको क्या लेकर के आना है, आपको डीसी को ट्वाइस ऑफ एडी के इक्वल लेके आना है। डीसी पूरा ये बैठा है, ये येलो कलर से आपको दिखाई रहा है, ये डीसी है, और इसको करना है बेटा एडी का ट्वाइस, मतलब ये जो एडी है इसका आपको ट्वाइस करना है। ओके, तो आप समझिए इस चीज़ को कि इसमें आप क्या-क्या हो सकता है, आपके इसमें कैसे इसको हम कर पाएंगे। एक देखिए यहाँ पे कैसे मैं आपको डायग्राम में दिखाने की कोशिश करता हूँ। आपने देखा कि ये जो साइड है ये x है और ये इसके इक्वल है, तो ये भी कितनी है हमारे पास में x है। ओके, अभी लॉजिकली आपने देखा है कि ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है। कौन सा ट्रायंगल है? ये वाला इक्विलेटरल ट्रायंगल। तो अगर आपके पास में ये साइड y मान लो तो ये भी कितनी है बेटा, y है, और ये भी कितनी है बेटा, y है, है ना। तो अब हमारे पास केवल एक, एक, एक चीज की प्रॉब्लम है कि हम x को y के इक्वल कर लें। हम किसको किसके इक्वल कर लें? X को y के इक्वल, ठीक है ना। हमको अगर x को y के इक्वल कर लेंगे तो ये भी पता चल जाएगा कि जो PD है वो PC के इक्वल है, और P क्या बन जाएगा, मिड पॉइंट बन जाएगा। और जैसे ही P mid point बनेगा आपका प्रूफ जो है DC equal to twice of AD बड़े आराम से दौड़ते हुए आ जाएगा, ठीक है ना। तो आइए अब हम क्या कर सकते हैं, अब हम सिमिलैरिटी बिठाने का प्रयास करते हैं। तो सिमिलैरिटी, सिमिलैरिटी हम बिठाने का प्रयास करते हैं। आप देखिए यहाँ पे ये x है, यहाँ पे ये x है, बहुत बढ़िया। और <clears throat> यहाँ पे जब ये आपने एंगल निकाला था, ये आपने जो एंगल निकाला था, याद कीजिए, तो ये एंगल कितना आया था आपका, ये एंगल आपका आया था 120 डिग्री, ठीक है ना। ये एंगल आपका कितना आया था भाई साहब, ये आपका टोटल अपने पास में 60 था, ये आपके पास में 60 था, ठीक है ना। तो ये आपका कितना हो गया था, ये आपका 120 हो गया था, तो ये आपका 120 हो गया था। क्लियर। तो ये एंगल अगर टोटल 120 है तो हमारा अपोजिट एंगल क्योंकि इक्वल होते हैं तो ये एंगल भी कितना होगा हमारे पास 120। ओके, तो इस तरीके से तो नहीं, बट एक चीज़ देखिए बहुत ही कॉमन है, उसकी उस पर हमारी शायद नज़र नहीं पड़ी है। वो क्या है, वो ये है कि बेटा देखिए एक्स और वाई तो ऑटोमेटिकली इक्वल हैं क्योंकि अपोजिट साइड ऑफ पैरेललोग्राम जो है एडी और बीसी है। अरे भाई जिसको ढूंढ रहे हैं वो एकदम बाजू में ही बैठा हुआ है, तो एक्स और वाई तो ऑलरेडी इक्वल हैं, फिर क्या, फिर तो बहुत ही आराम से हमारा काम हो जाएगा। चलिए कैसे हो जाएगा काम हमारा, देखिए ये जो x है, <clears throat> x की वैल्यू y की वैल्यू के क्या होगी, इक्वल होगी, क्योंकि अपोजिट साइड है, और हमको यही चाहिए था कि हम x को y के इक्वल कर लें। अब आइए हम जो चौथा नंबर प्रूफ है हमारा DC equals to twice of AD, उसको मैं यहाँ पे परफॉर्म करता हूँ। तो इस थोड़ी सी जगह पर मैं लिख देता हूँ क्योंकि जगह काफ़ी है, यहाँ पे बन जाएगा। ओके, तो DC equals to AD मेरे को लेकर के आना है। तो देखिए मैं क्या लिख सकता हूँ यहाँ पे, जो मेरे पास DC है बेटा, डी सी जो है मेरे पास D C D C equals to आप लिख सकते हैं D P plus P C okay D C equal to D P plus बेटा कितना हो जाएगा? पी सी बहुत बढ़िया। D C equal to D P plus P C तो डी पी हमारे पास कितना है? D C equal to D P जो है, अभी आपने प्रूफ किया था कि ये ट्रायंगल की साइड्स हैं जो कि इक्वल है, और डी पी किसके इक्वल है? डी ए के इक्वल है। अभी आपने देखा भी था प्रूफ करके कि जो हमारा डी पी है, ये वाली ग्रीन कलर की साइड जो है वो डी ए के क्या है? इक्वल है। तो डी यहाँ सी लिखना पड़ेगा। तो डी सी इक्वल्स टू ये जो डी सी है हमारे पास में डीपी के प्लेस पे हम क्या लिख सकते हैं? डी ए या ए डी ए डी लिख सकते हैं। और पीसी पीसी क्या है? पीसी जो है ये इक्विलेटरल ट्रायंगल है, ये किसके इक्वल है? बीसी के इक्वल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल किसके इक्वल है? बीसी के इक्वल है। तो इक्विलेटरल ट्रायंगल से पीसी जो था ये किसके इक्वल है बेटा अपने पास में? बीसी के इक्वल, क्योंकि ये साइड पीसी है और नीचे वाला ये अपने पास ये बीसी है। तो पीसी और बीसी क्या है? इक्विलेटरल ट्रायंगल की प्रॉपर्टी से हमारे इक्वल हो चुके हैं। And DC equal to AD जो है क्या है? किसके इक्वल है? बीसी के इक्वल है। अपन ने पहली प्रॉपर्टी में लिखा है कि बीसी इक्वल टू एडी, ये देखिए ये भी यूज हो गई। तो यहाँ पे मैं एडी तो रखूँगा ही, बीसी की जगह पे मैं क्या रख दूँगा? Again AD, so DC equals to twice of AD. तो ये एक हमारा बड़ा सा क्वेश्चन, काफ़ी सारे पार्ट थे इस क्वेश्चन के, बट हमने इसको बहुत आसानी से प्रूफ कर लिया है, है ना। आप अगर क्लैरिटी रखेंगे तो आपका क्वेश्चन बहुत आसान से होता जाएगा और घबराना नहीं है, क्योंकि ज्योमेट्री मैंने आपको कहा है कि तंग तो करती है मगर आपको पूरे मार्क्स भी दे के जाती है। अगर आप क्लैरिटी रखें तो आपको पूरे मार्क्स दे करके जाएगी, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने सारी चीज़ें बेटा इसमें प्रूफ कर ली हैं। आप इस वीडियो को बड़े आराम से अपनी कॉपी में बनाइए और सॉल्व करिए। Thank you so much.